विद्यार्थियों, इस वीडियो में अपन पढ़ेंगे अपनी आहारनाल का एक और महत्वपूर्ण भाग जिसको बड़ी आंत या large intestine है। ला इसको बड़ी आंत इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका व्यास है वो अधिक होता है, ये काफ़ी मोटी पाई जाती है। तो व्यास अधिक होने के कारण इसको अपन बड़ी आंत कहते हैं। इसकी लंबाई लगभग डेढ़ मीटर लंबी होती है। इसके अपन देखें तो इसके तीन भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं। वो कौन कौन से भाग? जैसे इसकी अपन संरचना बना के देखें तो इस तरह से जो बड़ी आंत है वो इस तरह से पाई जाती है, मोटी होती है, इस, इस कारण इसका व्यास अधिक होता है। इसी कारण से इसको हम क्या कहते हैं, बड़ी आंत कहते हैं। तो ये इस तरह से ये बड़ी आंत पाई जाती है। तो इसमें होता क्या है कि इस जैसे यहाँ से छोटी आंत आ रही है, वो छोटी आंत बड़ी आंत से जुड़ जाती है। तो ये जहाँ से छोटी आंत बड़ी आंत जुड़ती है, इस पार्ट को तो कहते हैं caecum, इसको बोला जाता है caecum. और ये जो उल्टा यू आकार का पार्ट है इसको अपन बोलते हैं colon. अब इस colon के भी तीन पार्ट हो गए हैं। जैसे ये ऊपर की तरफ चढ़ रहा है ये colon है, तो इसको तो अपन कहेंगे आरोही colon, आरोही colon. ये जो इस तरह से वापस आ रहा है इसको बोलेंगे अनुप्रस्थ colon. और ये जो वापस नीचे की तरफ आ रहा है इसको बोलेंगे अवरोही, अवरोही colon. तो इस तरह से इसके तीन पार्ट हो गए। पहला caecum, दूसरा colon, colon के तीन पार्ट हो गए। और ये जो एस आकार की संरचना दिख रही है इस पार्ट को हम कहते हैं इसके सिग्मोइड, इसके तीन पार्ट हो गए। इसको ये भी इसी colon का पार्ट है जिसको अपन कहेंगे सिग्मोइड colon. और इसका जो तीसरा पार्ट है वो कहलाता है, ये जो इसका नीचे का पार्ट है ये कहलाएगा मलाशय, इसको हम rectum कहेंगे। तो इस तरह से इसके तीन पार्ट हो गए। अब इसमें होता क्या है कि जो ये colon है, इस colon के जो भित्ति होती है वो अं-, अंदर की तरफ फोल्ड होकर विशेष वलन बना लेती है। जैसे वन, टू और तीन वलन, थ्री वलन, इसके अंदर तीन वलन पाए जाते हैं। इन तीनों वलनों के कारण क्या होता है, जब इन वलनों में संकुचन होता है तो इसमें इसे पाउच लाइक स्ट्रक्चर निकल जाते हैं। ये पाउच से निकल गए बाहर की तरफ। ये जो पाउच निकल रहे हैं इन पाउचों को हम कहते हैं होस्ट्रा।
होस्ट्रा कहते हैं। ये जो थैलियाँ से निकल रही है, थैलियों को पाउच, और जो ये वलन है, इन वलनों को अपन कहते हैं टिन्नी। तो इन तीन वलनों के कारण जो आंत है उसके इस तरह से पाउच जैसी संरचना या थैली जैसी संरचना निकली रहती है, तो इनको होस्ट्रा कहा जाता है। जहाँ से ये caecum और छोटी आंत जुड़ती है वहाँ पर एक लगभग आठ सेंटीमीटर लंबी एक संरचना पाई जाती है जिसको हम कहते हैं vermiform appendix. तो इसको ये कृमि रूपी परिशेषिका होती है, परिशेषिका ये यहाँ पर पाई जा रही है इसके अंदर। तो इसके अपन तीन पार्ट पढ़ेंगे। पहला पार्ट हो गया इसका caecum, और जिसको अपन अंग्रेजी में इस तरह से लिखते हैं caecum. दूसरा पार्ट हो गया इसका colon, colon, इसको हिंदी में वृद्ध वृद्धांतर भी बोलते हैं इसको, वृहदांत्र। अब इस colon के तीन पार्ट हो गए। जो ये colon है इसके तीन भाग हो गए, आरोही, अनुप्रस्थ और अवरोही, और ये सिग्मोइड। ये इसके चार पार्ट हो गए। इसको अपन कह देंगे आरोही colon है, अनुप्रस्थ colon है, अवरोही colon और सिग्मोइड colon. और इसका बड़ी आंत का अंतिम पार्ट हो गया मलाशय, जिसको हम rectum कहते हैं, rectum कहेंगे इसको। तो इस तरह से हमारी बड़ी आंत के तीन पार्ट होते हैं, caecum, colon जिसको आरोही या असेंडिंग, फिर इसको अनुप्रस्थ colon, तीसरे को अवरोही colon और चौथे इसके पार्ट को सिग्मोइड colon कहते हैं। और इसका अंतिम पार्ट है वो मलाशय होता है। तो सबसे पहले इसका अपन पहला पार्ट ले लेते हैं इसका। सबसे पहले ले लेते हैं हम caecum, जिसको हम इस तरह से लिखते हैं caecum. ये caecum कहाँ पर होता है? यह छोटी आंत व बड़ी आंत की संधि स्थल है, संधि स्थल पर पाया जाता है, पर पाया जाता है। अब ये जो यहाँ पर पाया जा रहा है तो इसमें क्या होता है कि जैसे ये caecum है वो छोटी आंत जुड़ रहा है, तो यहाँ पर दोनों के बीच, यानी ये छोटे आंत का अंतिम पार्ट को हम क्या कहते हैं, इलियम, इलियम कह रहे हैं। तो यहाँ पर दोनों के बीच अर्थात caecum व इलियम, ये इलियम क्या है, छोटे आंत का अंतिम भाग है। तो ये caecum और इलियम के बीच एक कपाट होता है जिसे इलियोसिकल वाल, इलियोसिकल वाल्व कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि एक वाल पाया जाता है, तो जो भोजन इलियम से caecum में आ गया ना तो वो वापस से छोटी आंत में नहीं जाता है। तो ये इलियोसिकल वाल यहाँ पर पाया जाता है। तो ये इलियोसिकल वाल क्या करेगा, ये पदार्थों को इलियम से, यानी इलियम से पदार्थ है वो किस में आ जाते हैं, caecum के अंदर आ गए, तो उनको आने देगा और इनको वापस इलियम की तरफ नहीं आने देगा। तो एक कपाट की तरह कार्य करता है, यानी इलियम में वापस आने से रोकेगा। ये जो इलियोसिकल वाल है इसका, इसको एक नाम और इसको टल्फ, टल्फ वाल्व या बोहिन वाल्व भी कहते हैं, बोइंस वाल्व भी इसको कहा जाता है। ये वैज्ञानिक है जिन्होंने इनकी खोजी थी, टल्फ और बोहिन है, तो इनके बारे में इन्होंने बताया। तो इसको कारण इसको टल्फ वाल और बोहिन वाल भी इसको कहा जाता है। ये जो caecum है, इस caecum में होता क्या है कि caecum के सिरे पर, जैसे हमने चित्र में देखा था, caecum के सिरे पर आठ सेंटीमीटर लंबाई का अंगुली जैसी सम, अंगुली के समान, अंगुली के समान प्रवर्ध या रचना पाई जाती है, रचना पाई जाती है जिसे कृमि रूपी परिशेषिका, जिसको हम कहते हैं vermiform appendix. वर्मी यानी वर्म यानी कर्म, कर्मी, तो कर्मी रूपी हो गया, यानी एक लट की तरह या कीड़े की तरह इस तरह से। और अपेंडिक्स का मतलब होता है जुड़ा हुआ, तो caecum के साथ एक अंगुली जैसी आठ सेंटीमीटर लंबी एक संरचना जुड़ी रहती है जिसको vermiform appendix या कृमि रूपी परिशेषिका कहते हैं। इसमें कहते हैं, इसमें, इसमें होता क्या होता था, ये इसमें अनेक सहजीवी जीवाणु व प्रोटोजोआ पाए जाते हैं जो सेल्यूलोज का पाचन करने में सहायक है, जो सेलुलोज का पाचन करने में सहायक होता है। लेकिन हम जानते हैं कि मानव में, मानव में सेलुलोज का पाचन नहीं होता है, सेलुलोज पचता ही नहीं है अपने अंदर। तो अगर पाचन नहीं होगा तो क्या इसका का caecum का और अपेंडिक्स का कार्य हमारे अंदर कुछ भी नहीं है। तो इस कारण अतः caecum व vermiform appendix को अवशेषी अंग माना जाता है। तो अवशेषी अंग माना जाता है, अर्थात मनुष्य में इनका कोई कार्य नहीं है। और जो ये, ये अन्य जीवों में क्या करते हैं कि ये जो vermiform appendix है इसमें कुछ लसिका ग्रंथियां भी होती है। ये भी है कि vermiform appendix में लसिका ग्रंथियां भी पाई जाती है। ये लसिका ग्रंथियां हैं वो लिम्फोसाइट जो जीवाणु को मारने वाली कोशिका होती है, लिम्फोसाइट पाई जाती है जो जीवाणुओं को, जीवाणुओं का भक्षण करती है, भक्षण करती है। यानी अन्य जो जंतु है उनमें क्या क्या काम करती है vermiform appendix? ये सेलुलोज का पाचन करने में भी सहायक है और जीवाणु को मारने में भी सहायक है। लेकिन चूंकि मनुष्य में सेलुलोज का पाचन नहीं होता है तो इसका कोई विशेष कार्य नहीं रहता है, तो इसलिए मनुष्य में caecum को और vermiform appendix को अवशेषी अंग माना जाता है। तो ये इसका महत्वपूर्ण काम हो गया। दूसरा इसका जो पार्ट है उसको अपन देख लेते हैं, उसको हम कहते हैं colon. दूसरा इसको पार्ट है जिसको अपन कह रहे हैं colon. इस colon को, इसके हमने चार पार्ट पढ़े हैं। इसको अपन कहते हैं वृद्धांतर भी कहते हैं हिंदी के अंदर, इसको वृद्धांतर भी कहते हैं। ये जैसे हमने कहा कि ये जैसे उल्टे यू आकार का पार्ट है, इस तरह से ये पार्ट है, इसका पार्ट है। तो ये इसके, ये जो पार्ट है इसका पहला ये ऊपर की तरफ चढ़ रहा है, तो इसको हमने क्या कहा है, आरोही colon. ये इसको अपन कह देंगे असेंडिंग colon. और ये जो इधर आ रहा है इसको कहेंगे, जो क्षैतिज रूप से उसको बोलेंगे अनुप्रस्थ colon, इसको बोल देंगे ट्रांसवर्स colon. और जो वापस नीचे आ रहा है इसको बोलेंगे अवरोही। और अवरोही colon का मतलब होता है ये डिसेंड कर रहा है, तो ये डिसेंडिंग हो गया। कैसा हो गया, डिसेंडिंग colon हो गया। और ये जो एस आकार की संरचना बन रही है इसको हम कहेंगे सिग्मोइड colon है और ये लास्ट का पार्ट इसका मलाशय हो जाता है। तो इस तरह से इस colon के चार पार्ट हो गए हैं। तो इस colon में क्या है कि ये बड़ी आंत का यू आकार का सबसे बड़ा भाग है, सबसे बड़ा भाग है, यू आकार का भाग है, सबसे बड़ा भाग है। हम देख रहे हैं कि इसके जैसे चार पार्ट होते हैं वो इसके हमने संरचना कहते हैं कि इसके जो colon की जो भित्ति है वो अंदर की तरफ फोल्ड होकर इसको, इसकी भित्ति को अंदर की तरफ दबा देती है, जिससे क्या होता है कि colon के बाहर की तरफ इस तरह से थैली जैसी संरचनाएं लटकी हुई दिखाई देती है। तो इनको तो हम क्या कहेंगे, होस्ट्रा, और ये जो वलन है इनको कहेंगे अपन टिन्नी। तो टिन्नी और होस्ट्रा इसके अंदर पाए जाएंगे जो इसको क्षेत्रफल को बढ़ाएंगे। तो हम ये कह देंगे कि पूरी colon की भित्ति अंतर्वलित होकर, अंतर्वलित होकर पूरी colon की भित्ति अंतर्वलित होकर संपूर्ण colon में तीन अनुदैर्घ्य वलन बनाती है। ये वलन बना रही है, जिन्हें, इन वलनों को हम क्या कहेंगे, जिन्हें टिन्नी, जिसको T N I A E टिन्नी कहते हैं, T A E N I A E टिन्नी कहा जाता है। और इस टिन्नी के कारण क्या हुआ, ये जो टिन्नी है इस टिन्नी के कारण क्या हुआ कि होस्ट्रा बन गए। तो इसके कारण इसमें संकुचन के कारण colon की, colon के जो पार्श्व दीवारें हैं वो छोटी छोटी थैलियों के रूप में फूली हुई होती है, जिन्हें होस्ट्रा कहते हैं। जिनको क्या कहते हैं, होस्ट्रा। अब ये जो टिन्नी और होस्ट्रा है, टिन्नी व जो होस्ट्रा है ये क्या काम करती है, ये सबसे इम्पोर्टेंट काम है colon के क्षेत्रफल को बढ़ाना, ताकि भोजन का, भोजन में, भोजन में जो भोजन अवयव है और पानी का अधिकतम अवशोषण करना है।
भोजन का अवशोषण तो मुख्यतः छोटी आंत कर लेती है, लेकिन जल का अधिकतम अवशोषण ये बड़ी आंत कर लेती है। तो ये जो टिनी होस्ट्रा पाए जाते हैं, ये जो colon है इस colon में भी सहजीवी जीवाणु पाए जाते हैं, जीवाणु पाए जाते हैं। जैसे हमारे colon के अंदर सहजीवी जीवाणु मिलता है, जैसे एक का नाम है ई कोलाई, तो ये ई कोलाई हमारी बड़ी आंत के अंदर पाए जाते हैं। ई कोलाई ये सहजीवी जीवाणु हमारी बड़ी आंत में मिलता है, तो ये एक लाभदायक जीवाणु है। इसकी भित्ति देखें ना तो इसमें भी चार स्तर होते हैं। जैसे हमने इसकी भित्ति में भित्ति में भी चार स्तर पाए जाते हैं। चार स्तर कौन से, जो हमने पहले पढ़ लिए थे, सिरोसा है, फिर मसल्स लेयर है, फिर सब म्यूकोसा है, और अंतिम जो अंदर वाला पार्ट है म्यूकोसा। ये चारों पार्ट इसके अंदर पाए जाते हैं। तो इसमें थोड़ा सा फर्क है कि इसकी जो म्यूकोसा है कि सेल्स, जो सेल है वो केवल केवल श्लेष्मा का स्राव करती है, केवल स्राव श्लेष्मा का स्राव करेगी, कोई पाचक एंजाइम, ये याद रखने वाली बात है कि कोई भी पाचक एंजाइम इसमें निर्मित नहीं होता है, नहीं होता है। ये इम्पोर्टेंट बात है कि बड़ी आंत की जो म्यूकोसा है उसमें केवल श्लेष्मा बनेगा ताकि वो बड़ी आंत की दीवारों की रक्षा कर सके, लेकिन इसमें किसी भी तरह का कोई पाचक एंजाइम नहीं बनता है। इसका मतलब ये पाचन करने में ये बड़ी आंत कोई भूमिका नहीं निभाती है। क्योंकि भोजन का अवशोषण भी ये नहीं कर रही है, केवल मुख्यतः पानी और कुछ आयनों का अवशोषण करती है। इस कारण से इसमें किसी भी तरह की कोई विलाई या माइक्रोविलाई नहीं पाई जाती, इसमें कोई माइक्रोविलाई या विलाई भी नहीं पाई जाती है। ये इसकी सिंपल सी स्ट्रक्चर है कि इसकी म्यूकोसा है वो केवल श्लेष्मा का स्राव करेगी, किसी भी तरह का कोई पाचक एंजाइम नहीं होगा इसमें। ये इंपॉर्टेंट बात है। और ये चूँकि भोजन का अवशोषण का कार्य भी नहीं करती, इसलिए इसमें विलाई और माइक्रोविलाई की भी कोई आवश्यकता नहीं है। तो इस तरह से ये हमारी जो बड़ी आंत का जो colon है उसका काम ये होता है। तो इसका जो ये होस्ट्रा टिनी है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो होस्ट्रा और टिनी के कारण क्या होता है कि इसका क्षेत्रफल बढ़ जाता है, धीरे धीरे इसमें पानी और भोजन है वो आगे ट्रांसफ़र होता है, जिससे पानी का अधिकतम अवशोषण कर लिया जाता है। तो ये इस तरह से हमारे colon की प्रमुख पार्ट है। तीसरा इसका पार्ट अपन पढ़ लेते हैं हमारे बड़ी आंत का मलाशय। मलाशय इसको हम कहते हैं rectum.
ये जो मलाशय है ये हमारी बड़ी आंत का अंतिम भाग है। जिसे दिख रहा है ये बड़ी आंत का हमारा ये जो अंतिम पार्ट है ये मलाशय कहलाता है। तो ये अंतिम भाग है और इसका जो छिद्र है वो गुदा कहलाता है। तो ये अंतिम पार्ट है मलाशय, और जिसमें जितना भी अपचित, अपचित भोजन है जिसको अपन मल कहते हैं वो इकट्ठा रहता है। इसमें गोबलेट सेल पाई जाती है, गोबलेट सेल पाई जाती है जो क्या करेगी, श्लेष्मा बनाती है, जिससे ये मलाशय है वो चिकना बना रहेगा या इसमें घर्षण नहीं होगा। मैं ये जो मलाशय है, मलाशय में भी जल व लवण अवशोषण करने वाली सेल पाई जाती है। तो ये भी पानी और जल, अ, कुछ लवणों का अवशोषण कर सकता है। और ये जो मलाशय है ये फिर क्या होता है, anus के द्वारा, anus जिसको अपन गुदा कहते हैं, के द्वारा बाहर की तरफ, बाहर की तरफ ओपन होता है। ये बाहर की तरफ ओपन होगा। और लास्ट पार्ट हम पढ़ लेते हैं हमारी आहार नाल का। ये तो हमारी बड़ी आंत हो गई, और बड़ी आंत, बड़ी आंत में हमारे आहार नाल का जो सिक्स नंबर का पार्ट है जिसको अपन गुदा कह रहे हैं, जिसको anus कहते हैं, ये अंतिम पार्ट है हमारे आहार नाल का। ये क्या है, गुदा क्या है, आहार नाल का अंतिम भाग, अंतिम भाग है इस, जिसमें दो, जिसको अपन कहते हैं दो अवरोधिनी, अवरोधनी या इसको कहेंगे स्फिंक्टर या कपाट, इसके अंदर दो अवरोधनी लगे रहते हैं, लगे होते हैं, दो अवरोधनी लगे होते हैं। एक तो जो आंतरिक, इसके अंदर जो कपाट होता है, आंतरिक कपाट, वो तो किसका बना होता है, चिकनी पेशियों का, चिकनी पेशियों से बना होता है, चिकनी पेशियों से बना होता है। और ये अनैच्छिक होता है, ये हमारी इच्छा के अनुसार कार्य नहीं करता है। ऑटोमेटिक जैसे इस पर प्रेशर पड़ता है ऑटोमेटिक खुल जाता है। और एक बाह्य कपाट होता है इसका, जो कि हमारी रेखित पेशियों का बना होता है, और रेखित पेशियां हैं वो हमारी इच्छा के अनुसार काम करती है, अर्थात ये ऐच्छिक होती है। तो ये बाह्य कपाट होता है, ये ऐच्छिक पेशियों का बना होता है, रेखित पेशियों का बना होता है, इस कारण से ये ऐच्छिक है, हमारी इच्छा के अनुसार काम करता है। और हमारी इच्छा के अनुसार इस कपाट को हम खोलकर जो भी आंतों के अंदर मैं मैटर भरा हुआ है उसको हम बाहर एक्सपेल्ड कर देते हैं या बाहर छोड़ देते हैं। तो ये हमारे आहार नाल का अंतिम पार्ट है और पूरे आहार नाल को हमने देखा था। कई बार एक विशेष समस्या देखने को मिलती है इस गुदा से संबंधित पाइल्स की, जिसको अपन कहते हैं पाइल्स। ये इसको हिंदी में बवासीर, बवासीर भी कहते हैं। तो ये बवासीर में क्या होता है, जो अंतिम पार्ट इसका जो मलाशय है ना, मलाशय के अंदर जो ये मलाशय है और ये जो है वो गुदा है। तो रेक मलाशय की के अंदर कुछ रक्तवाहिनियाँ पाई जाती है। तो उस रक्त जो मलाशय की जो रक्तवाहिनियाँ हैं, मलाशय की जो रक्तवाहिनियाँ में वो भी कौन सी वेन जो सिराएँ हैं, सिराएँ वो फूल जाती है और उसी को हम क्या कह देते हैं, पाइल्स कह देते हैं। यानी मलाशय की जो वेन या सिराएँ हैं वो फूल जाएगी और उनको भी पाइल्स कह देंगे। जब ये फूली हुई होती है और इनके फटने से कुछ वेन्स हो जाती है कि वो फट जाती है और फटने के कारण है वो ब्लीडिंग होने लगती है, यानी खून बहने लगता है, ब्लीडिंग होने लगती है, तो हम उसको कह देंगे खूनी बवासीर। तो ये कब्ज़ के कारण से या कुछ मस, बहुत ज़्यादा मसालेदार खाना खाने से ये इस तरह का बवासीर या पाइल्स है वो हो सकता है, या एक जगह एक लंबे समय तक बैठे रहने से या पाचन तंत्र की कोई समस्या होने से इस तरह की समस्या का सामना करना पड़ता है। तो बवासीर जो होता है वो मलाशय की वेन के या जो सिराएँ होती है उसके फूलने के कारण बनता है, और जब ये फटने लगती है तो ब्लीडिंग खून निकलने लगता है, जिसको खूनी बवासीर कहा जाता है। तो ये हमारे पाचन तंत्र के बारे में हमने संपूर्ण इसकी संरचना पढ़ ली थी। आगे से हम पाचन ग्रंथियों के बारे में चर्चा करेंगे।